नमस्कार, मैं हूं आशीष चित्रांशी और आप देख रहे हैं thenewslauncher. Digital India, digital payment, digitaleconomy, इस सब का एक सच आपको बताऊं, यकीन नहीं कर पाएंगे। Internet shutdown शायद आपने सुना होगा, और सरल भाषा में बताता हूं, तकनीकी रूप से बताने के लिए बहुत लोग हैं। Internet shutdown वो प्रक्रिया है जिसमें क्षेत्र विशेष में, राज्य विशेष में, किसी जिले में, किसी भी एक विशेष इलाके में internet की सेवाओं को रोक दिया जाता है, बाधित कर दिया जाता है। वहां पर किसी तरह की internet की एक्टिविटी नहीं संभव होती है। यानी डिजिटल ब्राउजिंग से लेकर के और डिजिटल पेमेंट कंप्लीट प्रक्रिया ठप हो जाती है। आपको पता है भारत तरक्की कर रहा है, बार-बार बात होती है इस चीज में हम पांचवें नंबर पे पहुंचेंगे, इस पे हम तीसरे पे पहुंचेंगे, चौथे पे पहुंचेंगे। Internet shutdown ये निगेटिव चीज है, ये किसी भी देश के लिए अच्छी चीज हो नहीं सकती कि internet रोक दिया जा रहा है, बाधित कर दिया जा रहा है। Internet shutdown में पिछले पांच साल से लगातार दुनिया में भारत नंबर एक बना हुआ है, लगातार पांच सालों से नंबर एक, कंटिन्यू उपलब्धि, सतत रुकने वाली उपलब्धि नहीं है ये। इस साल भी अब तक छह में जो शुरुआत के छह महीने चौरासी बार internet shutdown हो चुका है, उनचास बार तो सिर्फ जम्मू कश्मीर में, जहां पे कहा जा रहा है तीन सौ सत्तर हटने के बाद ऑल इज वेल। वो फिल्म एक आई थी, उसका ऑल इज वेल वाला डायलॉग सब लोग बताते हैं, बहुत बढ़िया है, बहुत मजा आता है वहां जाओ तो सब कुछ अच्छा है। खैर, internet shutdown होने से आप कहेंगे चलो ठीक है internet बंद हो गया, क्या है वो व्हाट्सएप नहीं हम भेज पाते हैं, सुबह वाला गुड मॉर्निंग मैसेज नहीं जाता है, वो फोटो जो भेजते हैं गणेश चतुर्थी अक्षय तृतीया वो नहीं जा पाएगा, चलो दो दिन कोई बात नहीं है, देश की भलाई हो रही होगी, देश के भले के लिए निर्णय लिया जाता है। दरअसल internet shutdown का निर्णय कौन लेता है ये भी बता दूं, ये केंद्र या राज्य सरकार प्रशासन ही ले सकता है, और वो जो internet प्रोवाइडर कंपनियां हैं उनको बताता है, बोलता है, आदेश करता है, और वो रोकने के लिए बाध्य होती है। तो आपको यही लगेगा ना कि देश के लिए, राज्य के लिए, किसी इलाके के हित के लिए, कुल मिला के ओवरऑल हमारे भारत के हित के लिए अगर ऐसा किया तो क्या हुआ, दो फोटो नहीं भेज पाए थे, बधाई किसी को नहीं भेज पाए, फेसबुक एक दिन नहीं चला पाए, दो दिन नहीं चला पाए, ऐसा नहीं है। ये नुकसान सुनेंगे आप तो शायद यकीन ना हो।
इंटरनेशनल एक एजेंसी ये रिपोर्ट तैयार करती है और ये रिपोर्ट कोई ऐसा नहीं है कि दो चार साल से तैयार हो रहा हो, ये लंबे वक्त से रिपोर्ट तैयार हो रहा है। इस एजेंसी की रिपोर्ट के मुताबिक भारत को Internet Shutdown से 1.9, 1.9, एक दशमलव नौ बिलियन डॉलर का नुकसान हुआ है, यानी 2 बिलियन डॉलर। ठीक, अगला नुकसान सुनिए, 118 मिलियन डॉलर का प्रत्यक्ष विदेशी निवेश इसकी वजह से रुक गया। एफडीआई जो 118 मिलियन डॉलर, 21,000 नौकरियाँ चली गई, मतलब 21,000 लोगों को अपनी नौकरियों से हाथ धोना पड़ा, बेरोजगार हो गए इस Internet Shutdown की वजह से। अब इसका आप असर समझिए, आर्थिक रूप से कितनी बड़ी चोट है, बेरोजगारी बढ़ाने के लिए कितना बड़ा माध्यम बन गया, जाने अनजाने। और इस लिस्ट को और गौर से देखेंगे तो शायद 56 इंच का सीना 26 इंच का हो जाएगा। इस लिस्ट में हम बहुत ऊपर हैं, बहुत ऊपर, इतने ऊपर हैं कि आसपास नीचे कोई 2 नंबर वाला बहुत पीछे है। और 2 नंबर पे पता है कौन सा मुल्क है? यूक्रेन, जो युद्ध की विभीषिका झेल रहा है। और युद्ध की विभीषिका झेल रहा देश, उस देश में भी हमसे कम Internet Shutdown हुए हैं। भारत से नीचे इस लिस्ट में सूडान है, सूडान है, जहाँ पर बहुत लंबे वक्त से नस्लीय, जातीय झड़प के साथ साथ गृह युद्ध जैसी स्थितियाँ हैं, दुनिया की शांति सेनाएँ भेजनी पड़ती हैं, वहाँ की स्थिति ऐसी है। म्यांमार हमारा पड़ोसी, जहाँ पर लोकतांत्रिक प्रक्रिया बहाली एक सबसे बड़ी चुनौती बनी हुई है, हमसे नीचे है, वहाँ भी Internet Shutdown इतना नहीं होता। तो ये Internet Shutdown इतना होने के पीछे असली वजह क्या है? क्या हमारे समाज में इस कदर तनाव है जिसको जो कहते हैं ना प्रेशर कुकर वाली situation, pressure cooker situation, manipur से लेके नूह तक, कश्मीर से लेके कन्याकुमारी तक, क्या इतने हमारे सामाजिक ताना बाना के भीतर इतना ज्यादा प्रेशर बिल्ड हो चुका है? क्या तनाव इतना ज्यादा है कि बार-बार Internet Shutdown की परिस्थिति पैदा होती है?
जो कि हमारे देश को आर्थिक रूप से भारी नुकसान पहुंचा रही है। और हम प्रचारित करते हैं कि देश में सबका साथ और सबका विकास, ये जुड़ रहा है। आप देखिए, इसको समझिए, सबका साथ, सबका विकास और सबका विश्वास अगर हमारे समाज में, देश में कायम हो जाएगा तो internet shutdown की नौबत क्यों आएगी? Internet shutdown की नौबत तभी तो है जब किसी क्षेत्र में तनाव की स्थिति है, अफवाह, झूठ फैलाया जा रहा है। और क्या दूसरा सवाल ये कि पिछले पांच सालों से जब से internet shutdown बढ़ता जा रहा है और हम लगातार दुनिया में नंबर एक पे बने हुए हैं, ये शर्म की बात है हमारे लिए। क्या हमारे देश में, हमारे समाज में, हमारे सिस्टम में झूठ का, अफवाह का, प्रोपोगंडा का चलन बढ़ गया है? बड़ा सवाल यह है। जिस सवाल को लेकर के मैंने वीडियो बनाया, आखिर में वही सवाल कि ये रैंकिंग बता रही है कि internet shutdown होता है, और internet shutdown होता क्यों है? क्या रोकने के लिए? अफवाहों को रोकने के लिए, तनाव फैलने न पाए। इस वीडियो में मुझे इजाजत दीजिए। नमस्कार।